One piece के चैप्टर नंबर 1113 के अर्ली स्पॉयलर्स आ चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा बेसब्री से हमें इस चैप्टर का इंतज़ार था, क्योंकि vegapunk जो है वो इस चैप्टर में अपनी स्पीच की शुरुआत करने वाला है। तो vegapunk क्या बोलने वाला है और क्या राज का पर्दाफाश आज वो करने वाला है वो तो हम इस चैप्टर में जान ही लेंगे। तो शुरुआत करते हैं इस चैप्टर में हुआ क्या। तो पिछले चैप्टर में हमने देख लिया था जो मार्स था फाइव एल्डर्स का मेंबर, वो स्पेशल ट्रांसपोंडर स्नेल्स को ना डिस्ट्रॉय करने की बात कर रहा था और उसने डिस्ट्रॉय कर भी दिया उसे, लेकिन वो स्नेल फेक था और वहाँ पे सारी कम्युनिकेशन पूरे वर्ल्ड में अभी भी टेलीकास्ट हो ही रही थी। पूरा वर्ल्ड है वो देख रहा था कि EGGHEAD आइलैंड में हो क्या रहा है। और यहीं पे हमें बहुत सारे लोगों के रिएक्शंस भी दिखाए गए हैं कि वो कैसे रिएक्ट कर रहे हैं, कि क्या चल रहा है EGGHEAD आइलैंड में। और वहीं पर मार्स vegapunk का बहुत बड़ा हेड देख के काफ़ी ज़्यादा शौक में हो जाता है और वो जो हेड है उसका वो एक टैंक में स्टोर करके रखा हुआ है। और अगर तुम सोचो vegapunk काफ़ी बड़ी इन्फॉर्मेशन है वहाँ पे देने वाला है और वो कुछ ज़्यादा बड़ी इन्फॉर्मेशन देने वाला हो और तभी मार्स ने उसके हेड को डिस्ट्रॉय कर दिया तो क्या होगा, हमें तो बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन पता भी नहीं चलेगी। और तभी 10 मिनट की जो प्रिपरेशन काउंटडाउन थी चल रही थी वो ख़त्म हो चुकी है। काउंटडाउन ख़त्म होने के बाद vegapunk अपनी स्पीच को स्टार्ट करने वाला है और अपनी मैसेज को शुरू कर देता है। और किसी को कोई भी आइडिया नहीं है कि वो क्या बोलने वाला है। I think किसी को भी पता नहीं होगा कि उसके दिमाग में चल क्या रहा है। और तभी हमें पीओवी शिफ्ट करके दिखाया जाता है कि Sanji वहाँ पे पहुँच गया है जहाँ पे NUSJURO है, और तभी Sanji उस पर अटैक कर देता है। जो सैटर्न है वो भी उस के ग्रुप के पास फाइनली पहुँच ही जाता है और रॉबिन उसकी आवाज़ को सुन के ना पहचान लेती है कि ये सैटर्न ही है। And at the end of the chapter vegapunk finally इस मैसेज को देना शुरू कर देता है। तो वो कहता है कि ये जो दुनिया है, बेसिकली जो one PIECE का वर्ल्ड है, this world will sink into the sea. हाँ, यहाँ पे पूरी जो दुनिया है वो समुद्र में डूबने वाली है। इन फ्यूचर ये जो पूरा वर्ल्ड है वो समुद्र में डूब जाएगा। अभी कुछ भी क्लियर नहीं है, हमें अभी इतना ही अर्ली spoiler मिला है। फुल चैप्टर जैसे ही आएगा तो हमें पता चलेगा कि vegapunk इसमें कहना क्या चाहता है। तो क्या होगा अब तुम सोचो, अगर पूरा वर्ल्ड जो है वो समुद्र में डूबने वाला है, मोस्टली लोग तो यहाँ पे डेविल फ्रूट ईटर है तो वो तो डूब ही जाएंगे या मर जाएंगे, उनका क्या होगा। और हमने देखा है कि बड़े-बड़े आइलैंड जो है ओनिगाशिमा, लुलुशिया, इन आइलैंड्स को तो ऐसे ही तबाह कर दिया गया, उनके तो एग्जिस्टेंस भी नहीं बचा। अगर पूरा वर्ल्ड ही समझो ख़त्म हो जाएगा तो क्या होगा। स्काई पे आइलैंड है उसका क्या होगा, क्योंकि वो तो पहले से ही आसमान में है। अगर समझो पूरा वर्ल्ड जो है वो समुद्र में डूब जाएगा तो क्या पूरा वर्ल्ड जो है वो फिशमैन आइलैंड के ही लेवल पे आ जाएगा? जो 900 साल पहले जो इवेंट घटा था जिस वजह से फिशमैन आइलैंड जो है वो समुद्र में आ गया था, क्या वो घटना फिर से घटने वाली है? क्या vegapunk ये कहना चाह रहा है या फिर वो कुछ और ही कहना चाहता है? ये तो हमें बाद में पता चलेगा। जैसे ही फुल स्पॉयलर्स आएंगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। And that's it for today guys, bye bye.